Hello, good evening to all my viewers. आप सभी का SHANTINIKETAN क्लासेस में स्वागत है। ठंड का मौसम है स्टूडेंट्स, अपने आप को प्रोटेक्ट करके रखें और पढ़ाई करते रहें। तो इसी के सीरीज में आज हम आपको पढ़ाएँगे, हम लोग देखेंगे, बोर्ड पे दिख रहा होगा स्टूडेंट्स, यूनिट एंड मेजरमेंट और dimensions का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो ऑब्जेक्टिव का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एक टॉपिक के ऊपर है जो है। ये लेक्चर जो है, जो अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट जो डिप्लोमा polytechnic का सेमेस्टर का एग्जाम है, उनके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, एक एक जो है इसका क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। और जो बोर्ड एग्जाम्स या कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में यदि यूनिट और dimensions का आपका जो क्वेश्चंस वगैरह आने वाला है तो वो उनके लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, तो आइए सर, देर नहीं करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है कि how many types of fundamental physical quantity, या ऐसे पूछ सकता है क्वेश्चन सेशन कि कितने number of fundamental physical quantity होते हैं, इस तरीके से। तो एसेंस इसका जो है करेक्ट ऑप्शन जो है आपका ऑप्शन नंबर बी है, यानी कि जो है सेवन हो सकता है। ध्यान रखना है एसेंस कि जैसे आप बोर्ड पे जो क्वेश्चंस देख रहे हैं तो सबसे पहले पॉज कर लीजिए और पॉज करके एक बार जो है कोशिश कीजिए, खुद से ट्राई कीजिए, कुछ तो क्वेश्चंस आपसे बन जाएँगे। ठीक है, तो और उसको जो है आप लास्ट में जो जब सारे क्वेश्चंस आप बना लीजिएगा तो उसको एक बार कमेंट कर दीजिएगा कि सर इतना क्वेश्चंस मेरा जो है इतने में से करेक्ट हो गया। ठीक है, इससे कोशिश करने से जो भी क्वेश्चंस बनेंगे वो मतलब उसके, उसके बाद दोबारा जो है जैसे हम फिर बनाएँगे तो उसको एक बार दोबारा देखें, ऐसा नहीं क्वेश्चन बन गया है तो आप आगे बढ़ गए, नहीं है क्योंकि हम बहुत सारे ऑप्शंस को भी डिस्क्राइब कर देते हैं, तो एक बार पहले बना करके देख ले, उसके बाद जो है फिर आपको डिस्क्राइब कर देंगे। ठीक है, आइए सर, क्वेश्चन नंबर पहला का ऑप्शन नंबर बी हो गया, यानी कि जो है सेवन फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी होते हैं। ठीक है, अब आप लोग क्या कमेंट कर दीजिएगा स्टूडेंट्स कि वो सेवन फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी का माने एफपीएस का फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी का आप नेम जो है नीचे कमेंट कर दीजिए। ठीक है, इससे आपका जो है कंटिन्यूटी बना रहेगा, आप कितना आप चीज़ों को जो है रिकॉग्नाइज कितना किए हुए हैं, कैप्चर किए हुए हैं, वो सारे इसमें आ जाएंगे स्टूडेंट्स। ठीक है, तो आइए उसी तरीके से क्वेश्चन सेकंड पे हम लोग मूव करते हैं। क्वेश्चन सेकंड कहा कि dimensional formula of impulse is, यानी इंपल्स का डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा। ठीक है, तो पहले तो हम लोग क्या जानेंगे कि इंपल्स का जो है फार्मूला क्या होता है, उसके बाद डायमेंशनल फार्मूला निकालेंगे। डायमेंशनल फार्मूला को एमएलटी के टर्म्स में एक्सप्रेस किया जाता है। ठीक है, अब जो एक्सप्रेस करेंगे उसको एक बार देख लेते हैं। तो अब देखिए इसमें क्या पूछा कि इंपल्स, तो इंपल्स का जो फार्मूला होता है equals to force into time. अब देखिए फोर्स इंटू टाइम हो गया, तो आपको ये इसको जो इसका डायमेंशन बनाना बहुत आसान हो गया। अब फोर्स का डायमेंशन, फोर्स का डायमेंशन क्या होगा, थोड़ा सा हम इसको तोड़ करके बना देंगे सुन कि फोर्स का जो है, वैसे तो यहाँ पे इसका यूनिट न्यूटन मीटर हो गया, तो फोर्स का क्या हो गया M L T minus two, और ये जो है न्यूटन मीटर नहीं न्यूटन सेकेंड, क्योंकि देखिए ना टाइम है तो सेकेंड, और यहाँ पे टी हो गया तो यहाँ पे क्या आ गया M L T minus one, यानी इंपल्स का जो डायमेंशनल फार्मूला निकल के आया वो निकल, देखिए M L T minus two आपका फोर्स का रहा और टाइम का आपका टी हो गया, ठीक है। तो अब देखिए टाइम यानी सेकंड, इसका जो है आपका टी हो गया, तो M L T minus one. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पे दिख रहा है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर हो गया। और अगर इसको तोड़ करके अगर देखेंगे तो फोर्स को हम लोग तोड़ सकते हैं सुन, एफ is equals to जानते हैं ना सुन कि एम ए, ठीक है। तो मास को हम लोग लिख सकते हैं केजी और एक्सेलरेशन को मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और टाइम है तो टाइम को यहाँ से साथ में क्या ले लेंगे सुन, अगर टाइम से मल्टीप्लाई करेंगे तो टाइम का सेकंड होता है, ठीक है। तो अब पहले तो फोर्स का अलग से देख लीजिए, इसको क्या हम लिख सकते हैं केजी के लिए एम, इसके लिए एल, एस का ऊपर चला जाएगा तो टी माइनस टू, तो फोर्स यहाँ से आ गया, और साथ में जब फोर्स यदि आ ही गया तो उसके बाद देखिए सब फोर्स का ले ही लिया और टाइम सेकंड है तो टी, तो यहाँ से दोनों आपस में आ गए M L T minus two और टी मिल करके M L T minus one हो गया, ठीक है। खुद से भी इसको बनाइए एक बार, जब खुद से बनाइएगा तो आपका, अ, जो है देखिएगा आंसर आपका इतना मैच करेगा, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया, ठीक है। एक एक अब इसमें क्या देखें कि जो जो आपका जो छह चैप्टर है अप्लाइड फिजिक्स का, उसका सोचे कि सेपरेट वीडियो बना दे, एक कम कम लेंथ का जो है सेपरेट वीडियो रहेगा तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो इसीलिए खासकर शुरुआत के चैप्टर में जो है तो ये जो physical world unit, uh, dimension measurements का सेपरेट वीडियो आ जाएगा, फोर्स मोशन है उसका भी एक बना देंगे, ठीक है। मेहनत करते रहे स्टूडेंट्स, क्वेश्चंस देखते रहिए। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन का which one is the dimension of plane angle and solid angle. Question कहा कि प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल का कि डायमेंशंस क्या होगा। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। ये पहले तो ये बताइए जो प्लेन एंगल जो होता है या सॉलिड एंगल होता है, जैसे फि-, अ, हमारा जो है फिजिकल क्वांटिटी तीन टाइप का होता है, fundamental physical quantity, derived physical quantity और एक सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटी। तो सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटी में दो होता है, एक होता है प्लेन एंगल और एक होता है सॉलिड एंगल। अब उसका यूनिट नहीं पूछा है स्टूडेंट्स, ये डायरेक्ट क्या पूछा है, डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा। तो आपको बता दें स्टूडेंट्स, स्टार मार्क करके इस चीज को लिख लीजिए। वैसे इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नो डायमेंशन, ठीक है। प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल का कोई डायमेंशन नहीं होता।
क्वेश्चंस में आएगा आपको इस तरीके से भी लिखा हुआ आएगा कि प्लेन एंगल सॉलिड एंगल्स का जो स्टार मार्क करके लिख लीजिए कि plane angle and solid angles have unit but no dimension. इनके यूनिट तो होते हैं पर डायमेंशन नहीं होते हैं, ठीक है। और प्लेन एंगल्स का जो है यूनिट होता है रेडियन, यहाँ पे लिख देते हैं, आगे क्वेश्चंस में भी आएगा ये। प्लेन एंगल जो है इसका यूनिट होता है प्लेन एंगल, तो इसका यूनिट होता है रेडियन, और सॉलिड एंगल का एंगल का एस्टेरेडियन, ठीक है। तो इस दोनों जो है फिजिकल क्वांटिटी का आपका यूनिट होता है, बस इसका डायमेंशंस नहीं होता है। इसको स्टार मार्क करके लिख लीजिए, यानी it has no dimension both के लिए, नो डायमेंशन, ठीक है। देखिए जितना वीडियो सेशन जुड़ करके रहिएगा, क्वेश्चन खुद से भी कुछ सॉल्व कीजिएगा तो ये कुछ ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा और इसका जो फैक्चुअल जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा समझ में आएगा। तो ये जो हर एक पॉइंट्स जो हम लिखाते रहते हैं साइड में, सुन, इसको जरूर लिखिए। देखिएगा ये पॉइंट्स ही, एक तो ऑब्जेक्टिव तो आएगा ही आएगा आपके एग्जाम में, और जो कुछ पॉइंट्स जो आपको दिए हैं ये पॉइंट्स आपके डायरेक्ट एग्जाम में भी इसी तरीके से उठ के आ जाएंगे, ठीक है। तो आप ये भी नहीं कहेंगे, देखिए अब यहाँ से कंप्लीट किए, आप ये भी आपको जो है ये ध्यान में रहेगा कि इधर से भी क्वेश्चन आ जाएगा, तो अगर इधर से है तो उसको भी नोट डाउन कीजिए। सर क्वेश्चन नंबर इसी तरीके से नेक्स्ट के तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री तो हो गया, नो डायमेंशंस, ठीक है। Question number four, we what is the unit of luminous intensity, यानी कि ल्यूमिनियस इंटेंसिटी का यूनिट क्या होता है। तो ल्यूमिनियस इंटेंसिटी का यूनिट होता है स्टूडेंट्स कैंडेला, ठीक है, स्टार मार्क करें। ये मोल जो है ये अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का यूनिट होता है। ये भी सेवन जो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है जो आप लिख करके उसमें जो है आप कमेंट में छोड़ दीजिए, तो उसमें ये अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का मोल, ल्यूमिनियस इंटेंसिटी का कैंडेला, ये तो कुछ और है, वाट है तो ये तो पावर का हो गया, और जूल होते तो एनर्जी हीट वर्क वगैरह का हो गया, ठीक है। तो ये भी आप साइड साइड में इस चीज को लिखा कीजिए, करेक्ट है। तो वैसे क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर ए जो है आपका राइट आंसर हो गया। Dimensional formula of gravitational constant G, यानी कैपिटल जी है यहाँ पे, ध्यान देना है, स्मॉल जी नहीं है, कैपिटल जी है, इज। ये दोनों क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। स्टार मार्क इसको लगा लीजिएगा, ये क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है, ठीक है। अगर थोड़ा सा क्वेश्चंस का लेवल यदि बढ़ाता भी है तो इस टाइप का क्वेश्चंस आपके एग्जाम में दे देगा, तो आप पहले से ही बी प्रिपेयर्ड रहिए, <clears throat> जितना प्रिपेयर्ड रहिएगा आपको आसानी हो जाएगा इस चीज का जो है क्वेश्चन। अब इसको देखते हैं, आ, इसका देखते हैं जी का, देखिए साइड में बताते हैं इसको।
जब तक जो है इसका कमेंट कीजिए, इसमें जो क्वेश्चंस है कुछ ट्राई कीजिए, इधर साइड में जब तक मिटाते हैं क्वेश्चंस को हमेशा ध्यान रखना है, जब भी क्वेश्चंस आपको दिया जाए तो उसको जरूर बनाए, खुद से जरूर एक बार ट्राई कीजिए, है ना। बाद में तो हम बताएंगे ही, ऐसा नहीं है कि स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं डायरेक्ट छपाई अभियान चालू कर दिए हैं। <laughs> सिर्फ छपाई पे नहीं भरोसा रखना है सर, खुद से भी करना है, ठीक है। और ठंड का मौसम है तो टेक केयर ऑफ it. आइए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर जो है, अ, फाइव का को-, जी का जो है देखते हैं। देखिए तो सबसे पहले डायमेंशन फॉर्मूला इंपॉर्टेंट क्या होता है कि उसका फॉर्मूला जानना। अगर आप फॉर्मूला जानते हैं तो उससे जो है डायमेंशनल फार्मूला निकालना बड़ी आसान है कि फार्मूला से यूनिट मिल जाएगा और यूनिट मिलते ही आप उसका डायमेंशनल फार्मूला तो बता ही दीजिएगा। तो आइए देखिए यहाँ पर पहले आपको बताते हैं सबसे पहले फार्मूला। तो फार्मूला होता है F is equals to gravitational force F equals to G M one M two by R square, ये होता है। एम वन एम टू जैसे मास है, मास ऑफ द पार्टिकल है, और आर है दो मास के बीच का डिस्टेंस है, पार्टिकल के मास जो होंगे उनके दोनों पार्टिकल के बीच का डिस्टेंस है, ठीक है। तो अब देखिए G M one M two by R square, तो देखिए मास है तो केजी यूनिट और, और ये डिस्टेंस है तो मीटर। अब यहाँ से आप समझ, अब आप चाहें तो बना सकते हैं। अब देखिए पहले इसको इधर भेज दीजिए, जी का फॉर्मूला एक जगह अरेंज कीजिए, F R square divided by M one and M two, ठीक है। एफ का यूनिट न्यूटन, इसका एसेंस आर स्क्वायर डिस्टेंस है तो मीटर स्क्वायर, क्योंकि आर स्क्वायर है। एम वन का केजी, इसका भी केजी एसेंस, ठीक है। देखिए यानी केजी केजी मिल करके केजी का स्क्वायर, ठीक है। तो सबको पता है, अगर हम चाहें तो इसको भी तोड़ सकते हैं बड़ी आसान तरीके से। तो इसको यदि अगर आप तोड़ दीजिएगा तो न्यूटन है तो F is equals to M A से तोड़ दे, F equals to M A, mass का केजी और एक्सेलरेशन का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो चाहे तो न्यूटन को भी तोड़ सकते हैं सेंस, कैसे, केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। न्यूटन का सिर्फ लिखे, ध्यान रखना सिर्फ न्यूटन का लिखे हैं। उसके बाद बगल में एक और आ गया है मीटर स्क्वायर और नीचे में केजी इंटू केजी, तो केजी इंटू केजी लिख दीजिए। एक केजी से एक केजी गायब, मीटर और एक केजी ऊपर चल गया तो क्या हो गया केजी के पावर माइनस वन, मीटर और मीटर स्क्वायर मिल करके मीटर का क्यूब और एस ऊपर जाके एस का पावर माइनस टू, यानी कि क्या हो गया पर केजी मीटर क्यूब पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो आप इसका डायमेंशन फार्मूला लिखिएगा तो क्या आएगा स्टूडेंट्स, देखिए M minus one L Q T minus two, तो ये इसका डायमेंशनल फार्मूला आ गया। अगर डायरेक्ट हम यहाँ से लिखना चाहते तो आप भी लिख सकते थे, कैसे लिखते डायरेक्ट, आइए पहले ऑप्शन इसका देख लेते हैं। M minus one, M minus one, M minus एक ही इसी ऑप्शन में है, ये है M minus one L Q T minus two.
ठीक है, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर जो है सी जो है राइट आंसर हो गया। ठीक है, अभी हम बता रहे थे कि डायरेक्ट इसको कैसे लिख सकते हैं कि जैसे अगर मान लीजिए कि आप समझदार आ, समझ रहे हैं, ठीक है, समझदार प्राणी है, तो फिर तो जो है डायरेक्ट लिख लीजिए। आइए कैसे लिखेंगे डायरेक्ट, तो देखिए न्यूटन के लिए क्या लिखेंगे, M L T minus two, metre का है तो मीटर है तो मीटर को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं डायमेंशन फार्मूला में, एल से, तो इसको लिख दें स्टूडेंट्स एल स्क्वायर और डिवाइडेड बाई केजी, केजी है तो केजी का स्क्वायर यानी मीटर का स्क्वायर, तो यहाँ से इसको कर सकते थे, इसको इसको काट देते, ये ऊपर भेज देते तो M minus one L cube और टी माइनस टू, तो यहाँ से भी आप बना सकते थे स्टूडेंट्स, डायरेक्ट भी बना सकते थे। तो एक बार आप जब प्रैक्टिस जब आपका हो जाएगा क्वेश्चंस का तो आप डायरेक्ट बना लीजिए, ठीक है ना, कोई इशू नहीं, क्योंकि ऑब्जेक्टिव ही तो है, सब्जेक्टिव है तो थोड़ा प्रोसीजर से उसको बना लीजिए। और हाँ एक और चीज़, ये दो तीन क्वेश्चन को मिला करके सब्जेक्टिव में भी आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि इसका डायमेंशन फार्मूला बताइए, ये, ये दो तीन फिजिकल क्वांटिटी का। तो अगर आप इस तरीके से कॉन्सेप्ट बनाए हैं तो फिर तो आसान है, एक का क्वेश्चन आने वाला है यहीं से। आइए देखते हैं जब ये क्वेश्चन एक एक आने वाला है तो dimensional formula of Boltzmann constant, question कहा कि बोल्ट्जमैन कांस्टेंट का डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा, ठीक है। तो पहले एक बार नोट डाउन कीजिए स्टूडेंट्स, फिर इधर मिटाते हैं, क्वेश्चन बनाते रहना है स्टूडेंट्स इसी तरीके से। ये सारे क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी हैं जो आपको प्रीवियस ईयर में भी पूछे हुए हैं, कुछ क्वेश्चंस इसमें जो है प्रीवियस ईयर के हैं। तो समझ लीजिए कि इसी मतलब ये, ये एक आपका जो है एक पूरा सिलेबस पैटर्न, मतलब जो एग्जाम पैटर्न जो होता है उसी के बेस्ड पे बनाया है, ठीक है। तो पूछा हुआ क्वेश्चन भी है, आने वाला क्वेश्चन भी मे बी चांसेस है पूरा पूरा इसमें आया, नहीं तो कॉन्सेप्ट तो इसमें से यही रहने वाला है, कॉन्सेप्ट थोड़ी ना दूसरा होगा, ठीक है। आइए बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, देखिए इसका फॉर्मूला एक लिखिए P is P V is equals to K T, ये फॉर्मूला होता है। P यहाँ पे प्रेशर हो गया, के V यहाँ पे वॉल्यूम, के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट और T यहाँ पे टेम्परेचर। तो एक बार इसको सेपरेट कर लीजिए, K is equals to P V, देखिए इस T को इधर भेज देते हैं तो पी वी बाई टी हो जाएगा, तो पी वी बाई टी, ठीक है। प्रेशर का यूनिट क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया होता है सर, तो फोर्स का न्यूटन बाई मीटर स्क्वायर, तो इसको हम लिख सकते हैं, इसको हम देखिए newton by metre square pressure का। वॉल्यूम है तो वॉल्यूम का किसी क्या होता है सर, किसी भी चीज का वॉल्यूम यानी आयतन क्या होता है, किसी का आयतन है उसका यूनिट क्या होता है, तो मीटर क्यूब होता है। तो देखिए यहाँ पे मीटर क्यूब और, अ, यहाँ पे टेम्परेचर है, टी टेम्परेचर, देखिए सर टी यहाँ पे टाइम नहीं है, यहाँ साइड में लिख देते हैं सर, टी जो है यहाँ पे टेम्परेचर है, टेम्परेचर जिसका यूनिट क्या होता है सर, केल्विन या डिग्री सेल्सियस होता है। तो हम लोग टी को अभी टी ऐसे मान लेते हैं सर, टी को हम लोग थीटा से ऐसे डिनोट करते हैं, तो टी को टेम्परेचर है तो आप केल्विन बोल दीजिए सर, केल्विन तत्काल के लिए लिख लेते हैं। यहाँ से देखिए ये मीटर स्क्वायर है तो इसका क्यू कट गया तो बचा क्या न्यूटन मीटर, और के है तो यहाँ पे ठीक, यहाँ पे नीचे लिख देते हैं के। तो देखिए सर के को जो डायमेंशन फार्मूला लिखते हैं या तो उसको आप थीटा से डिनोट कर लीजिए डायमेंशन फार्मूला में, या फिर कहीं कहीं के ही रहने देता है। तो हम अभी तत्काल में के ही रहने देते हैं। तो पहले तो न्यूटन का लिखिए M L T minus two, कितना बार आया है सुन newton, M L T minus two, और मीटर का एल, ठीक है, और डिवाइडेड बाई के, तो ये क्या हो गया M L square T minus two, और ध्यान दीजिएगा इसको मिटाते हैं और ऊपर चला जाएगा तो के माइनस वन, ये आया स्टूडेंट्स इसका यूनिट, ठीक है। अच्छा इसको थीटा के टर्म्स में भी अगर लिख सकते हैं, मतलब टेम्परेचर्स को डायमेंशन फार्मूला में के या थीटा दोनों में लिखते हैं तो M L square T minus two theta minus one भी लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, इस तरीके, मतलब के के जगह पे बस थीटा कर दिए। तो इस चीज को ध्यान रखें कि कैसे जो है यहाँ पे वैल्यू आपको लिखे हुए हैं। तो आप देखिए ना इसमें ऑप्शन चेक कीजिए, खोजिए M L square T minus two theta minus one, यानी इस क्वेश्चन का पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो गया, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। एक बार इसको भी नोट डाउन कीजिए स्टूडेंट्स और इसको मैच करवाइए, ठीक है। आइए तो इस तरीके से आपका ये, ये जो है यहाँ पे फर्स्ट स्लाइड में इतना क्वेश्चंस था, इसको एक बार कंप्लीट कीजिए। और हाँ एक चीज़ और ध्यान रखिए सर, साइड में आपको अभी देते हैं यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो है डायमेंशनल फार्मूला एक बार कमेंट कीजिए तो जल्दी से, ठीक है। पहला लिख लीजिए students, potential difference, potential difference, difference, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस भी होता है स्टूडेंट्स, भी का फॉर्मूला आता है वर्क बाई चार्ज, यानी कि डब्लू ऊपर हो गया स्टूडेंट्स वर्क और नीचे क्या हो गया स्टूडेंट्स क्यू चार्ज, यानी ये हो गया स्टूडेंट्स वर्क और ये हो गया स्टूडेंट्स चार्ज, ठीक है। तो पहला होमवर्क। दूसरा होमवर्क रहेगा students Planck constant, Planck's, Planck's constant H, H का यूनिट, एच का यूनिट होता है स्टूडेंट्स जूल सेकेंड, ये भी कमेंट कीजिए। पहला पोटेंशियल डिफरेंस, दूसरा जो है प्लांक कांस्टेंट स्मॉल एच, उसका यूनिट होता है जूल पर सेकेंड, और इसका यूनिट क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स जूल पर कूलम। दो, एक और क्वेश्चन देते हैं स्टूडेंट्स, एक और था क्वेश्चन जो है torque, torque which is also very important. तीसरा और लिख देते हैं यहाँ पे टॉर्क, ठीक है, टॉर्क, इसका भी कमेंट कीजिए, ठीक है। टॉर्क कहीं ना कहीं आपको जरूर आया होगा। फोर्स इंटू जो है इसेंट्रिक डिस्टेंस होता है, कहीं कहीं परपेंडिकुलर डिस्टेंस से आप लोग पढ़ लिए होइएगा, लेकिन होता है एक्चुअली में इसेंट्रिक डिस्टेंस है। तो torque is equals to force into eccentric distance, उसी को ऐसे भी लिख दिया जाता है, ठीक है। तो इस तीनों क्वेश्चंस का जो है आप, अ, जो डायमेंशन फार्मूला निकाल करके कमेंट कीजिए, सारे स्टूडेंट्स करेंगे जो भी देख रहे हैं, है ना। माता रानी की कसम है स्टूडेंट्स, <laughs> ध्यान रखिएगा, करना है, नहीं करिएगा तो समझ जाइए। एक्चुअली uh, अब ये कमेंट कीजिएगा ना तो इसका जो है कमेंट में जो है हम पिन कर देंगे, इसका जो है करेक्ट आंसर जो है कमेंट सेक्शन में ही हम उसको छोड़ देंगे, तो एक बार आप देख लीजिए, वहां से आप उसको मिला भी लीजिएगा, ठीक है। तो एक बार इसको नोट डाउन कीजिए, फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। आइए सर क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहा कि one pound is equals to, one pound में कितने ग्राम होते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए ऑप्शन नंबर पहला 240 ग्राम, 300 ग्राम, 343.8 ग्राम और 453.6 ग्राम, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर डी जो है राइट आंसर है। वन पाउंड में कितने ग्राम हो गए स्टूडेंट्स? 453.6 ग्राम के इक्वल, करेक्ट। उसी तरीके से क्वेश्चन नंबर एट के तरफ मूव करते हैं स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहा कि unit of solid angle is, यानी कि सॉलिड एंगल का यूनिट क्या होता है। अभी जस्ट बताए थे पिछले स्लाइड में स्टूडेंट्स कि सॉलिड एंगल का यूनिट जो होगा वो स्टेरेडियन के बराबर होगा, ठीक है। प्लेन एंगल का क्या था, रेडियन, और सॉलिड एंगल का हो गया स्टेरेडियन, यानी कि क्वेश्चन नंबर एट का जो है करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए students, which of the following is the smallest value, मतलब इसमें से चारों में, चारों ऑप्शन में सबसे कम वैल्यू किसका है। तो चारों वैल्यू यदि अगर मालूम रहेगा तो बड़ी आसानी से बता देंगे हम लोग इसमें। वैसे इसका जो है ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, फर्मी इसमें इस चारों में से सबसे कम वैल्यू है। तो आइए देखिए इसमें वन फर्मी जो होता है, वन फर्मी ये होता है ten to the power minus fifteen के बराबर होता है, ठीक है। फर्मी मीटर बोल देंगे तो टेन पर माइनस फिफ्टीन मीटर एंड टेन पर माइनस फिफ्टीन हो गया। वन मिलीमीटर की बात कर रहा है इसमें, तो ठीक है, तो वन मिली जो होता है, ठीक है, ये होता है sir ten to the power minus three. उसके बाद आया है सर वन एंगस्ट्रम, ठीक है, तो वन एंगस्ट्रम जो होता है, वन एंगस्ट्रम को ऐसे भी डिनोट करते हैं, ये होता है sir ten to the power minus ten, ठीक है, मीटर, अगर मीटर में चाहते हैं तो मीटर हो गया, यानी one angstrom ten to the power minus ten. और लास्ट क्या बचा है सर, वन माइक्रो, तो वन माइक्रो वन माइक्रो जो होता है वो टेन पर माइनस सिक्स के बराबर होता है। तो अब देख लीजिए स्टूडेंट्स, वहीं से आपको पता चल रहा होगा कि टेन पर माइनस फिफ्टीन जो है, जहां ये वन फर्मी है, ये सबसे इसका सबसे छोटा वैल्यू हो गया, यानी स्मॉलेस्ट वैल्यू हो गया। तो इसीलिए इसका हम लोग ऑप्शन क्या लगाए हैं, ऑप्शन नाइन का जो है करेक्ट जो है ये हो गया। ठीक है, उसी तरीके से क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं कि dimensional formula of surface tension is, यानी कि सरफेस टेंशन का डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा। ठीक है, तो आइए स्टूडेंट्स देखते हैं सरफेस टेंशन का, इधर बताते हैं आपको क्वेश्चन, इसको एक बार लिख लीजिएगा। सरफेस टेंशन सिग्मा, सिग्मा से इसको डिनोट करते हैं सरफेस टेंशन को। ठीक है, और सरफेस टेंशन होता है फोर्स पर यूनिट लेंथ। क्या होता है स्टूडेंट्स, फोर्स बाय लेंथ। अब देखिए फोर्स बाय लेंथ है तो फोर्स का न्यूटन और लेंथ का क्या होगा मीटर। फोर्स का dimensional formula M L T minus two और मीटर है तो इसका क्या हो जाएगा एल, तो एल से एल गायब हो गया सेंस कट गया, तो ये आया कितना एम टी माइनस टू, यानी कि डायमेंशनल फार्मूला ऑफ जो सिग्मा रहा इसका आ गया एम टी माइनस टू के बराबर। तो आइए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर टेन का जो है ऑप्शन चेक करते हैं, एम टी माइनस टू, इसका पहला ही आंसर करेक्ट है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका टेन का ऑप्शन नंबर ए जो हो गया एम टी माइनस टू के बराबर, करेक्ट है। उसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है स्टूडेंट्स, ध्यान रखिए dimensional formula of stress is, इसका बना करके दिखाइए स्टूडेंट्स, ठीक है, कि अब की बार स्ट्रेस का पूछ दिया कि क्या होगा डायमेंशनल फार्मूला, ठीक है, तो इसको ट्राई कीजिए। वैसे फार्मूला हम आपको एक बार ट्राई कीजिए। अच्छा देखिए सरफेस टेंशन को भी जो है एक चीज ध्यान रखना, उसको सिग्मा से डिनोट करते हैं और ये स्ट्रेस भी सिग्मा से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना सिंबल में, कभी तो इस भी को तो हम लोग वेलोसिटी से भी डिनोट करते हैं, कहीं भी तो पोटेंशियल भी होता है, ठीक है, तो उससे बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना है, वो नाम लिखा हुआ आ जाएगा स्टूडेंट्स, ठीक है। टर्मिनल वेलोसिटी वोल्टेज को भी वीए से करते हैं, तो समझ रहे हैं ना, तो इसीलिए हम डायरेक्ट लिख देते हैं कि जो स्ट्रेस जो होता है, स्ट्रेस का जो फॉर्मूला होता है ये जो होता है फोर्स, यानी यहाँ पर resistive force by resistive area, तो हम डायरेक्ट इतना ही लिख देते हैं फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है। तो एक बार इसको ट्राई कीजिए, बना करके दिखाइए, जब तक ऊपर वाला मिटाते हैं इस क्वेश्चन को देखते हैं। ऐसे ही क्वेश्चंस को सॉल्व करते रहिए।
तुमसे मिलना बात करना बड़े अच्छा लगता है, क्या है ये क्यों है ये पता नहीं क्यों है। आइए स्टूडेंट्स स्ट्रेस देखते हैं। फोर्स पर यूनिट एरिया होगा तो फोर्स का क्या होगा स्टूडेंट्स न्यूटन। एरिया का क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स मीटर स्क्वायर। तो क्या हो गया स्टूडेंट्स यहाँ पे भी यूनिट आ गया न्यूटन बाई मीटर स्क्वायर। गाने का लिरिक्स है स्टूडेंट्स, क्या है ये क्यों है ये, <laughs> अच्छा है जो भी है, न्यूटन बाई मीटर स्क्वायर। देखिए सर न्यूटन का फिर से देखिए, यहाँ ऊपर न्यूटन का ही तो लिखे थे हम लोग, तो क्या लिखे थे sir M L T minus two divided by L square, metre है तो एल स्क्वायर। अब देखिए सर यहाँ से एल स्क्वायर से इस एल को काट लीजिए तो एल ये कहाँ चला गया ऊपर, तो ये क्या आ जाएगा सर यहाँ साइड में लिख देते हैं, दिख जाएगा M L minus one T minus two, ये डायमेंशनल फार्मूला आ गया आपका M L minus one T minus two. तो आइए इसे चेक करते हैं, M L minus one T minus two, यानी कि स्ट्रेस का जो है यूनिट क्या हो गया ऑप्शन नंबर जो है ए जो है इसका करे। इधर तो जो है एट का ए, नाइन का ए, टेन का ए, इलेवन का ए, सब ए आ रहा है, ठीक है। तो नाइन का इलेवन का जो है ऑप्शन नंबर ए आ गया। ये ऐसा संयोग है, ऐसा जरूरी नहीं है कि सब ए है, वो तो वहाँ पे ऑप्शन सेट है इस वजह से आ गया, ठीक है। तो आइए सर, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन देखें, ट्वेल्व, अब इलेवन तो देख लिए, अब ट्वेल्व पे हम लोग मूव करते हैं। सर क्वेश्चन कहा one joule is equals to, कहा कि वन जूल में कितना जो है, देखिए जूल एनर्जी का यूनिट होता है, कहा कि वन जूल में कितना अर्ग होगा, यानी ऐसा यूनिट ऑफ एनर्जी जूल हो गया, वर्क का भी जूले होता है, हीट का भी जूले होता है, ठीक है। तो उसका जो है आ, बताइए कि ये जो है सीजीएस में उसका कितना हो जाएगा, तो वन जूल जो होता है वो होता है ten to the power seven erg के बराबर, ठीक है। तो इस ट्वेल्व नंबर क्वेश्चंस का right answer ten to the power seven हो गया, ठीक है। एक और साइड में लिख लीजिए कि वन न्यूटन जो होता है सेंस, वन न्यूटन वो ten to the power five dyne के बराबर होता है। तो बगल में इहो लिख ही लीजिए सर, कभी कभी आपसे क्वेश्चन में पूछ देगा कि इसका क्या वैल्यू हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से सर इस सारे क्वेश्चंस को यहाँ पे एक बार नोट डाउन कीजिए विद एक्सप्लेनेशंस के साथ, ठीक है। देखते हैं सर फिर नेक्स्ट स्लाइड में।
आइए सर क्वेश्चन नंबर थर्टीन के तरफ जो है मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहा कि least count of vernier caliper is, यानी कि वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट क्या होगा। सबसे पहले ये समझिए कि लीस्ट काउंट क्या होता है। जैसे देखिए कोई भी यदि अगर हम लोग जो फिफ्टीन सेंटीमीटर वाला स्केल जो यूज करते हैं कि मतलब किसी भी कोई भी स्केल हो स्टूडेंट, उसका सबसे स्मॉलेस्ट, उस स्केल से सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू जो मेजर हम लोग कर लेंगे वो स्मॉलेस्ट वैल्यू को ही उसका लीस्ट काउंट बोला जाता है। अब जैसे देखिए 50 सेंटीमीटर वाले स्केल पे देखिएगा उस पे क्या 0.1 सेंटीमीटर तक जो है उसको हम लोग मेजर कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि 1 एम एम तक उसको मेजर कर सकते हैं। तो वो उसका क्या कहलाएगा स्टूडेंट्स, लीस्ट काउंट कहलाएगा, यानी कि सबसे smallest measurement measured by the scale vernier caliper या जो भी है, तो वही लीस्ट काउंट कहलाया। तो अब ऐसे uh, इसका जो है जो वर्नियर कैलिपर का जो लीस्ट काउंट होता है वो होता है स्टूडेंट्स 0.1 एम एम, यानी कि इस वर्नियर कैलिपर से स्मॉलेस्ट मेजरमेंट्स कितना कर सकते हैं स्टूडेंट्स, तो ये आपका 0.1 एम एम कर सकते हैं। तो ये इसका क्या कहलाया स्टूडेंट्स, लीस्ट काउंट, ये समझना है, ठीक है। अब आता है स्टूडेंट्स सेकंड क्वेश्चन देखते हैं students, least count of micrometer. तो जैसे वर्नियर कैलिपर का देखे स्टूडेंट्स वैसे ही माइक्रोमीटर का देखना है। तो इसका जो होता है स्टूडेंट्स zero point zero one M M. देखिए वर्नि-, वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट 0.1 एम एम याद रखना है, और जो है लीस्ट काउंट ऑफ माइक्रोमीटर का होता है 0.01 एम एम। बगल में लिख भी देते हैं, समझ लीजिए सर कि अगर जो है एक और इसमें क्वेश्चन पूछता है स्क्रू गेज, ठीक है sir, screw gauge, screw gauge, इसका भी एसेंस उतना ही होता है 0.01 एम एम। ध्यान रखें एसेंस ये एम एम में यूनिट दिया हुआ है, ठीक है, तो एक चीज इसको बड़ी बारीकी से इसको ध्यान रखना है। अब एसेंस हम आपसे पूछे कि क्वेश्चन में कभी-कभी क्या कर देता है, इसी को जो है सेंटीमीटर में कर देगा और क्वेश्चन पूछ लेगा कि बताइए कि least count of vernier caliper क्या होगा। तो आप इस चीज बारीकी से ध्यान रखना है कि एम एम को यदि अगर वो सेंटीमीटर में पूछा है तो आप 10 से डिवाइड कर लीजिए, क्योंकि इसमें 10 एम एम 1 सेंटीमीटर के बराबर होता है। जैसे यहाँ देखिए इसमें 10 एम एम जो है वो 1 सेंटीमीटर के बराबर हुआ, ठीक है, तो 1 एम एम कितने के बराबर, 1 अपॉन टेन सेंटीमीटर के बराबर। तो अगर यहीं पे अब देखिए आपको याद क्या रखना है, जो स्क्रू गेज हो गया, चाहे स्क्रू गेज का भी उतना ही होता है जितना माइक्रोमीटर का रहा है, ये माइक्रोमीटर का भी उतना ही रहा। यहां लिख देते हैं माइक्रो, माइक्रोमीटर, इसका भी उतना ही है zero point zero one M M, ठीक है। आ, दूसरा के, किसका था इसमें, वर्नियर कैलिपर, कैलिपर, इसका एसेंस होता है 0.1 mm, ठीक है, इस तरीके से। अब इसी में ये सेंटीमीटर में पूछता है तो इसको डिवाइड करते टेन से। अब इसका अगर सेंटीमीटर में आता है तो पहले देखिए याद आपको एमएम में ही रखना है, क्योंकि दोनों में रखिएगा तो कंफ्यूज हो जाइएगा, तो याद इसी में रखना है। अब इसी में अगर हम स्केल का भी साथ में लिख देते हैं, नॉर्मल स्केल जो हम लोग यूज करते हैं स्केल का, उसका जो होता है वन एम एम होता है, ठीक है। तो ये सब तीनों का आपका एम एम में हो गया। अगर सेंटीमीटर में पूछता तो बगल में लिख देते हैं, अगर इसका सेंटीमीटर में पूछता तो टेन से डिवाइड करते तो वर्नियर कैलिपर का क्या आता zero point zero one centimetre, थोड़ा सा बड़ा लिख देते हैं, मतलब इसका हो जाता है zero point zero one centimetre, क्योंकि टेन से डिवाइड किए तो एक डिजिट और चला गया उधर है, ठीक है। स्क्रू गेज या माइक्रोमीटर इस दोनों का अगर देखते तो ये कितना हो जाता है zero point zero zero one centimetre, और इसका देखते तो इस क्या हो जाता है वन है तो टेन से डिवाइड कर देते तो जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर। तो देखिए सेंटी, अब इस चीज को आपको लिख लेना है कि यदि सेंटीमीटर में पूछे क्वेश्चन तो आपको इस तरीके से याद रखना है। तो याद आप एमएम में ही रखिए, बस ध्यान रखिए कि सेंटीमीटर पूछे तो टेन से डिवाइड करके जो है उसका आंसर दे दे, ठीक है। तो इसको इस बारीकी से इसको पहले एक बार आप नोट डाउन कर लीजिए, which is very very important. इस तरीके से एग्जाम में आएगा और एक क्वेश्चन इससे आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा इसमें, तो एक बार इसको नोट डाउन कीजिए इसमें, ठीक है। एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए, पॉज करके लिख लीजिए कैसे कैसे पॉइंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है इसमें, ठीक है। आ, उसी तरीके से हम लोग आगे बढ़ेंगे, देखेंगे इसमें। देखिए कुछ सिग्निफिकेंट फिगर का भी जो है क्वेश्चंस वगैरह है, उसको भी हम लोग एक बार देखेंगे। एक क्वेश्चन इसमें है स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि how many significant figure in 41.00, मतलब 41 यहाँ पर लिख देते हैं, 41.00 में कितना सिग्निफिकेंट फिगर होगा, ठीक है। तो आपको एक रूल होता है सुन, देखिए अब ये नहीं समझना है कि ये यहाँ पे, अब देखिए इसका सिग्निफिकेंट फिगर 4 होगा, यानी अगर इसका ऑप्शन नंबर देखे तो ऑप्शन नंबर कितना हो गया, बी हो गया। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ जीरो जीरो क्या है, आफ्टर डेसिमल है, तो आफ्टर डेसिमल जो होता है वो भी सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट हो जाता है। तो वन टू थ्री फोर यानी कि 4 इसका सिग्निफिकेंट फिगर हो गया, ठीक है। रूल्स ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर में जो है आप देखे होइएगा, ठीक है। तो इसका सिग्निफिकेंट फिगर 4। ये क्वेश्चंस का आप आंसर जो है बताइए एक बार। क्वेश्चन का how many significant figure in zero point zero two zero two four into zero, यानी कि इसमें पूछा आपसे zero point zero two zero two four zero, इसका एक बार देखिए तो स्टूडेंट्स, इसका बताइए कितना होगा इसमें, सोचिए स्टूडेंट्स, इसमें से ऑप्शन इसका बताइए क्या होगा, ठीक है। एक बार ट्राई कीजिए इसको, ठीक है।
अच्छा ऐसा कभी कभी जो है आप ऑब्जर्व किए होइएगा ऐसे कि आप यदि ईयरफोन में अगर लगा, ईयरफोन लगा करके अगर गाना आप सुन रहे होइएगा तो और उसके साथ आप यदि गाना गा रहे हैं तो उस समय जो है बड़ी अच्छा जो है आपका लगता है कि कितना बढ़िया, मतलब बड़ी बढ़िया सुर निकलता है ठीक है। अगर आपको पता लगाना है, अब देखिए बड़ी ऑब्जर्व करने वाली बात है, अगर सेम चीज आप ऐसे क्या कीजिए, ईयरफोन निकाल दीजिए और जो सेम लिरिक्स जो है उस पर जो गाया हुआ है उस लिरिक्स को आप गा करके देखिए, एकदम ऐसे रियलिटी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। यानी कि पहले तो ऐसे ईयरफोन बज रहा है उस समय गा रहे हैं, एकदम लगता है कि क्या राग है, सुन सुर है, ताल, लेकिन जैसे सुन आप आपका आपका रियलिटी जो होगा वो जैसे ईयरफोन निकाल करके सुन गाना गाइएगा तुरंत पता चल जाएगा, मतलब रियलिटी आपको पता चल जाएगा ऐसा कि आप कितना बढ़िया गाते हैं, ठीक है। एक दिन हम भी ऐसे ऐसे ही छत पे बैठे हुए थे तो ईयरफोन लगा करके ऐसे गाना, मतलब ईयरफोन में गाना बज रहा था, ऐसे थोड़ा सा लिरिक्स लगा कि याद हो गया, तो क्या किया ऐसे पॉज कर दिए, ठीक है, और पॉज कर दिए तो आ, फिर उसी लिरिक्स को ऐसे गाए, तो ऐसे देखे कि बगल में जो है जहाँ गा रहे थे उसके छत पे बैठे हुए थे तो बगल में देखे कि तीन चार कौआ भी जो है बैठा हुआ था अगल बगल में जो है। ऐसे जैसे लिरिक्स हम स्टार्ट किए सुन गाना, देखे कि वो तीनों कौआ ऐसे उड़ गया। हम समझ गए सुन कि मतलब अब राग है कि विराग है सुन। फिर से हम अब जब भी ऐसे गाना गाते हैं तो ईयरफोन लगा करके गाते हैं, तो एक बार ऐसे आप भी ट्राई करके देखिएगा, आपको अपना रियलिटी ऐसे पता तो होना चाहिए ना, नहीं तो ईयरफोन में आप गाए जा रहे हैं ऐसे समझ रहे हैं ना, तीनों कौआ ऐसे उड़ गया, समझ जाइए ऐसे। उस तरीके से आप भी कभी ट्राई करके देखिएगा। आइए जो है क्वेश्चन नंबर क्या आया ऐसे इसका आंसर? अब देखिए इसका आंसर काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए कि यहाँ पे देखिए ये लीडिंग जीरो है, इनिशियल जीरो है, तो इनिशियल जीरो का सिग्निफिकेंट फिगर थोड़ी ना होता है सेंस। इनिशियल जीरो का ये दोनों का कुछ नहीं होगा, सिर्फ क्या होगा वन टू थ्री फोर, और ये जीरो भी काउंट होगा क्योंकि ये पॉइंट के बाद डेसिमल में है, ठीक है सर। अब क्वेश्चन कितने इसमें बड़ी कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर यहाँ पे तो जो है पॉइंट के बाद ये जीरो है, ये जीरो पॉइंट जीरो है, लेकिन इस पहला रूल इसमें क्या होता है कि इनिशियल में है ना ये, ठीक है, तो इनिशियल वाला तो होगा ही नहीं क्योंकि यहाँ डिजिट कोई था नहीं, अगर यहाँ डिजिट हो जाता तो ये इसको भी हम लोग काउंट कर लेते। तो इसीलिए क्या होगा इसमें सर, यही इसका सिग्निफिकेंट फिगर होगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी इसका फाइव सिग्निफिकेंट फिगर होगा। ये बड़ी बारीकी से ध्यान रखिएगा। तो यानी कि अगर इस क्वेश्चन का ऑप्शन देखे तो सिक्सटी नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर कौन सा होगा सी।
करेक्ट है, यानी ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। आइए स्टूडेंट्स उसी तरह से क्वेश्चन नंबर 17 के तरफ मूव करते हैं। कहा कि the value of 180 degree in radian, 180 degree का रेडियन में क्या वैल्यू होगा स्टूडेंट्स? तो 180 डिग्री जो होता है ना वो पाई रेडियन के बराबर होता है, पाई रेडियन के बराबर होता है, ये ऐसे लिख लीजिए, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर जो है सी जो है करेक्ट हो गया, ठीक है। Question number 18, unit of plane angle is, यानी कि प्लेन एंगल का क्या यूनिट, से तो अभी बताया हुआ है रेडियन, ये तो कितना बार बता दिया है क्वेश्चन नंबर ऐसे दे दिया जाता है कि आपको इस तरीके से लिखा हुआ क्वेश्चन आएगा, तो इसको एक बार नोट डाउन कीजिए। देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में क्वेश्चन। आइए क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ मूव करते हैं। ये लास्ट स्लाइड है यूनिट मेजरमेंट एंड dimensions का एसेंस, इतना क्वेश्चंस का कलेक्शन है। क्वेश्चन नंबर 19 कहा what is the dimension of A and B in given equation, यानी गिवन इक्वेशन में ए और बी का डायमेंशन बताइए। ये प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी जो आप पढ़े हुए स्टूडेंट्स, उसी के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन पूछ दिया है कि V is equals to A, A plus B T है, जिसमें V essence आपका मान लीजिए वेलोसिटी है और टी टाइम है, तो उस कंडीशन में जो ए और बी का डायमेंशन बता दीजिए। तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी क्या कहता है कि ईच टर्म्स का जो डायमेंशन होता है वो सेम होना चाहिए, and dimension of each terms of physical quantity is same, ठीक है। तो हमने भी, हम भी यहाँ पे लगा देते हैं सुन, इसका क्या कर देते हैं यहाँ पे बता देते हैं सुन, देखिए डायमेंशन ऑफ, देखिए डायमेंशन ऑफ भी, यानी हम लिख सकते हैं dimension of V is equals to dimension of, of A, देखिए, और ये फिर किसके बराबर हो गया ईच टर्म्स के लिए, तो ये टर्म्स, दो टर्म्स, ये तीसरा टर्म्स, तीसरा टर्म्स में बीटी है, तो इसको भी क्या लिखेंगे डायमेंशन ऑफ बीटी, ठीक है। आप किसी दो को इक्वल करके पहले ए का निकालना है तो डायमेंशन ऑफ ए निकालना है, तो डायमेंशन ऑफ भी क्या होगा, भी यदि वेलोसिटी है तो, तो भी वेलोसिटी है तो वेलोसिटी का क्या होता है सो मीटर पर सेकेंड, यानी इसका डायमेंशन मीटर का एल और नीचे क्या हो जाएगा T, L by T, T ऊपर चल जाएगा तो क्या हो जाएगा एल टी माइनस वन। तो अब देखिए सर, जो डायमेंशन भी का वही डायमेंशन ए का होगा, देखिए यहाँ से, यहाँ से पता चल गया, यानी कि जो है यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं डायमेंशन ऑफ भी, यानी क्या होगा एल टी माइनस वन, यही डायमेंशन हो जाएगा डायमेंशन ऑफ ए का भी। तो ए का भी हम डायरेक्ट लिख देते हैं sir L T minus one, ठीक है। तो एल टी माइनस वन, आइए ऑप्शन चेक करते हैं, L T minus one, L T minus one, L T minus one. अच्छा बी का भी निकालना है सर, वैसे तो ये तो नहीं होगा, बी में ऑप्शन बी दे रहा है, सी में भी है एल टी माइनस वन, तो हम लोग बी निकाल करके एक बार देखते हैं, फिर चेक करेंगे फाइनल क्या आंसर होगा। तो देखिए dimension of V B T के भी बराबर है, तो देखिए तो यहाँ पर लिख दे डायमेंशन ऑफ भी कितना हो गया सर, सब यहाँ हम लिखे हैं, तो dimension of ऑब्जेक्टिव है तो डायरेक्ट लिख लेते हैं sir, dimension of V L T minus one और डायमेंशन ऑफ बी टी में देखिए sir, dimension of B T में बी तो बी रहेगा ही और टी टाइम है तो टाइम का डायमेंशन क्या हो जाएगा सर, टी, ठीक है। तो यहाँ पर टाइम का डायमेंशन यदि अगर टी हो जाता है, एक मिनट सर थोड़ा सा एक कचरा हो गया, ठीक है, इसको यानी कि L T minus one is equals to B तो रहेगा ही और यहाँ पे क्या होगा सर, टी। अब टी को नीचे भेज दीजिए सर, तो टी नीचे भेजेंगे तो एल टी माइनस वन नीचे आके ये भी क्या होगा सर, टी, ये भी डायमेंशन पूरा ऐसे ऐसे कर दीजिए, ठीक है। तो देखिए सर यहाँ पे क्या होगा सर, टी ये ऊपर जाके प्लस है तो माइनस हो जाएगा, तो ये जाकर के इस माइनस में जुड़ जाएगा, ठीक है। टी प्लस में नीचे है, टी पे पावर वन है तो ऊपर जाके माइनस वन और माइनस वन और माइनस वन मिलकर के माइनस टू, यानी इसको हम लिख सकते हैं सुन एल टी माइनस टू, और ये किसका डायमेंशनल फार्मूला हो गया सुन, डायमेंशनल फार्मूला ऑफ बी, यानी डायमेंशनल फार्मूला ऑफ बी निकल के आ गया एल टी माइनस टू, ध्यान रखना है। तो आइए अब इसमें चेक कीजिए, एल टी ये तो होगा नहीं है सुन, यहाँ पे देखिए एल टी माइनस टू, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, करेक्ट है। तो इस तरीके से इसको एक बार जो है आप नोट डाउन कर लीजिए और देखिए सर प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के अकॉर्डिंग हमने ऑप्शन नंबर जो है इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट है जो बता दिया, करेक्ट है। तो इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन में आगे बढ़ते रहेंगे स्टूडेंट्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट के तरफ हम लोग मूव करते हैं स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कह रहा है, एक बार पढ़िए आप खुद से सारे क्वेश्चन को जरूर पढ़ा कीजिए कि रिलेटिव एरर फ्रैक्शनल या fractional error is equals to, यानी क्या फॉर्मूला होता है रिलेटिव एरर और फ्रैक्शनल एरर का, आपको बत, आप पढ़े होइएगा स्टूडेंट्स तो उसका फॉर्मूला होता है मीन, नहीं हो पढ़े होइएगा तो स्टूडेंट्स बताएंगे, mean absolute error by mean value, बस ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट है। क्या होता है students, mean absolute error divided by mean value, correct है। मीन वैल्यू कैसे निकालते हैं, जितना मेजरमेंट है सबको जोड़ दीजिए, उतना नंबर से डिवाइड कर दीजिए तो मीन वैल्यू निकल जाता है। खैर यहाँ तो उसकी कोई बात जरूरत है नहीं, यहाँ पर बस फॉर्मूला याद रखना है, mean absolute error by mean value, option number B जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया। उसी तरीके से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ देखें सर कि which one is the correct, मतलब कौन करेक्ट है, equivalent resistance of a given circuit. एगो सर्किट रेसिस्टेंस देखिए यहाँ पे गिवन है, जिसका एक देखिए रेसिस्टेंस है, ये आर वन है और यहाँ पे are to है, तो आर वन का क्या वैल्यू हो गया स्टूडेंट्स, आर वन का दिया हुआ है three plus minus zero point three ohm और, और are to दिया four plus minus zero point four ohm. देखिए रेसिस्टेंस है प्रतिरोध, यानी कि इसका यूनिट ओम होता है। अब यहाँ साथ में एक चीज ध्यान रखिएगा, three plus minus plus minus zero point three, तो जीरो पॉइंट थ्री इसका क्या है, एरर है, ठीक है, इतना ज्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है जीरो, अ, जीरो पॉइंट थ्री का। इस फोर में कितना है, जीरो पॉइंट फोर ज्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है, यानी ये एरर हो गया इसमें, ठीक है। तो एरर है तो एरर्स क्या होता है, ऑलवेज एडिटिव होता है इसमें। तो अब इसका हम लोग सबसे पहले देखेंगे इक्विवेलेंट जो है रेसिस्टेंस निकाल करके इसको देखते हैं इसमें। इसको जब तक इधर साइड में बना देते हैं, इसको मिटा देते हैं इसमें।
ठीक है, सीरीज पैरेलल में एक चीज बताइए, सीरीज पैरेलल में कॉम्बिनेशन ऑफ रेसिस्टर आप टेंथ वगैरह में पढ़े हुईएगा, यहाँ नहीं भी पढ़े हुए तो कोई दिक्कत नहीं है। सीरीज में फार्मूला क्या होता है, देखिए ये सीरीज में आपको सर्किट दिख रहा है, तो सीरीज में फार्मूला क्या होगा, जितना भी रेसिस्टेंस होगा वो सब आपस में ऐड हो जाएंगे, यानी कि वन है तो टू, मतलब चार है तो R one plus R two plus R three plus R four, five है तो और जोड़ लीजिए, मतलब सब आर एन तक जुड़ जाएगा। और पैरेलल में है तो वन बाई are करके जुड़ जाता है, यानी कि one by R one plus one by R two plus one by R three plus one by R four, ऐसे करके dot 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 one by R N तक। तो अभी तो सीरीज में है, तो सीरीज में है तो दोनों को जोड़ लेते हैं, तो दोनों को जोड़ते हैं तो सीरीज का फॉर्मूला क्या होता है, R equivalent is equals to R one plus R two. अब ध्यान रखना है, ये एरर को एक जगह हम लोग जोड़ेंगे, एरर साइड में जोड़ा जाता है, ठीक है। यानी कि जब रिजल्ट इसका जब हम लोग निकालेंगे ना फाइनल रिजल्ट, तो रिजल्ट क्या कहता है, ये कहता है R equivalent plus minus del R, ठीक है, और डेल आर ये इसका एरर है इतना ओम, ठीक है। तो अब देखिए पहले इसमें देखिए थ्री है और इसमें फोर है, तो ये दोनों को जोड़ लीजिए, तो थ्री प्लस फोर तो ये कितना आ गया, सेवन ओम आ गया, ठीक है। और एरर को एक जगह जोड़िए 0.3 और 0.4, तो डेल आर यदि अगर निकालिएगा एरर में तो ये भी तो सीरीज में ही है और एरर तो ऐड होता है, एरर में तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी एक लाइन में आपको बताया है कि जो भी एरर सर होगा एरर आर ऑलवेज एडिटिव, तो <coughs> तो ये क्या होगा zero point three plus zero point four यानी 0.7। अब रिजल्ट देखिए यहाँ से हम लोग क्या लिखेंगे, दोनों वैल्यू यहाँ रख देते हैं, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, रिजल्ट जो निकल करके आया वो निकल के आया सेवन, इसके जगह पे seven plus minus zero point seven. अच्छा चार तीन सात करेक्ट है, कहीं गलत तो नहीं है, देख लेते हैं, चार तीन सात, चार तीन सात करेक्ट है, जीरो पॉइंट सेवन ओम, ठीक है। इसका यूनिट क्या होता है ओम, ध्यान रखना है ओम। सेवन, देखिए ऑप्शन नंबर सी में देखिए seven plus minus zero point seven जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। तो रेसिस्टेंस का यूनिट क्या हो गया, ओम हो गया, जिसका रिजल्ट क्या निकल के आया seven plus minus zero point. अब देखिए यहाँ जो भी वैल्यू रहेगा ना, जीरो पॉइंट थ्री रहे या जीरो पॉइंट टू रहे, जीरो पॉइंट वन रहे, तो इस प्लस माइनस के बाद वाला को एक जगह जोड़ लीजिए, ठीक है, गड़बड़ नहीं करना है। और इससे पहले वाला जो वैल्यू रहेगा, क्योंकि ये तो एरर हो गया ना प्लस माइनस के बाद वाला, तो उसको एक साइड आप जोड़ लिए, और ये जो रहा थ्री फोर रहा उसको एक साथ जोड़ लिए, तो एक साथ आ गया, ये भी इसका भी यूनिट ओम हो गया, ठीक है। उसी तरीके से देखिए क्वेश्चन नंबर 21 यदि देख लेते हैं तो क्वेश्चन नंबर 22 के तरफ जो है, एक बार 22 नंबर क्वेश्चन खुद से पढ़ करके देखिए क्या लिया हुआ है, ठीक है। ट्राई कीजिए इसको पांच सेकंड के अंदर में इसको बना करके दिखा दीजिए। देखिए क्वेश्चन क्या कहा, dimensional formula of energy Slash work slash heat slash kinetic energy slash potential energy is. सोच रहे गए होइएगा एक एक क्वेश्चन में सर कितना क्वेश्चन दे दिए हैं, है ना। तो देखिए एक एक क्वेश्चन में कितना नहीं दिए हैं सुन, एक्चुअली ये सबका यूनिट सेम होता है, तो इसलिए एक एक क्वेश्चन से सुन सारा जो है आपका जो है डाउट जो है ये सारे क्वेश्चन, मतलब ये जितना भी फिजिकल क्वांटिटी आपको जो यहाँ पे मिलेगा ये सबका जो है एक ही यूनिट है। तो डायमेंशनल फार्मूला भी सेम, जिसका यूनिट सेम उसका डायमेंशनल फार्मूला भी सेम। तो देखिए ना, एनर्जी का यूनिट जूल, वर्क का यूनिट जूल, हीट का यूनिट जूल, काइनेटिक एनर्जी का यूनिट जूल, पोटेंशियल एनर्जी का यूनिट जूल, यानी जूल में जूल हो गया है। यानी जहां भी एनर्जी आपको यदि दिख जाए समझ जाइए वहां पे क्या यहाँ आ जाएगा यूनिट जूल, और उसका डायमेंशन फार्मूला एक ही होगा। तो कोई अगर यदि एक का भी आपको फार्मूला ये याद है तो वहां से बड़ी आसान से बना लीजिए। जैसे वर्क का याद आ गया फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो वहां से वर्क का निकालिए, एक का निकालेगा सबका आंसर आ जाएगा सुन, ठीक है। किसी से भी बना, काइनेटिक एनर्जी का याद आ जाए हाफ एम वी स्क्वायर निकाल लीजिए सुन। पोटेंशियल एनर्जी याद आ जाए सुन एम जी एच, वहां से भी निकल जाएगा सुन। तो हमको तो, हमको तो सब याद है सुन, लेकिन आप कोई एक को याद कीजिएगा उससे आपको काम चल जाएगा, ठीक है, सबकी जरूरत भी नहीं है। तो आइए धीरे धीरे आपको भी ऐसे ये टर्म्स आते जाएंगे और सारे एसेंस याद होते जाएंगे। आइए साइड में हम लिख देते हैं सबसे आसान वाला essence, work is equals to, work is equals to force into displacement को हम एस से डिनोट करते हैं। फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है एसेंस, या यूनिट क्या होता है एसेंस, फोर्स का यूनिट फॉर्मूला डायरेक्ट लिखते हैं एसेंस, बहुत बार फोर्स बता दिए हैं, तो M L T minus two और इसका होता है एसेंस सेकेंड है तो टी, तो क्या हो गया एसेंस टी इधर आके एम एल टी और यहाँ पे क्या हो जाएगा एसेंस, देखिए यहाँ पे वन है तो यहाँ पे क्या हो गया एसेंस, एक मिनट है ये डिस्प्लेसमेंट है ना एस, तो डिस्प्लेसमेंट का यूनिट मीटर होता है, तो मीटर अगर होता है यूनिट लिखना जरूरी है, तो एल हो गया, तो एल हो गया तो M L square T minus two, क्योंकि देखिए फोर्स न्यूटन यहाँ पे लिख देते हैं फोर्स न्यूटन और इसका क्या होगा सर मीटर, तो न्यूटन का M L T minus two और जो है डिस्प्लेसमेंट एस है तो इसका एल, तो M L square T minus two, ये इसका जो है डायमेंशनल फार्मूला आ गया, ठीक है। ये ध्यान, ये गलती से वो सेकंड टाइप से दिखे हैं तो इसलिए टी लिखा गया था, बाय मिस्टेक था, सॉरी फॉर that. पर यहाँ पे देखिए ये नहीं होगा, एस है यानी ये डिस्प्लेसमेंट है और डिस्प्लेसमेंट का यूनिट क्या होता है मीटर होता है, तो इसीलिए M L square T minus two. तो यानी कि आप खोजिए इसमें ऑप्शन खोजिए, M L square M L square T minus two, यानी इसका करेक्ट आंसर सी जो है आपका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। तो कोई से भी एसेंस कोई यदि आपको याद आ जाता है एसेंस उससे आप बना लीजिए। इसी तरीके से एसेंस ये सबका यूनिट एक ही डायमेंशनल फार्मूला हो गया, कोई भी क्वेश्चन में आता है और एक गारंटी है इसी में से आपके एग्जाम में आएगा।
तो इसीलिए जो आप लेक्चर देख रहे हैं, और एक और चीज ध्यान रखिए, खुद से लेक्चर्स को देख करके नोट्स बनाइएगा खुद से, क्योंकि हमने बहुत सारे ऑप्शंस को जो है इसमें डिस्क्राइब कर दिया है, ठीक है। तो इसी तरीके से लेक्चर्स को देखते रहे, बने रहे अपने मित्र दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिए और लाइक तो कर ही दीजिए काफ़ी मेहनत लगता है लेक्चर बनाने में। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर्स में, तब तक के लिए tata bye bye, see you.